इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं Moraj Waterfall Gateway जो प्रोजेक्ट MIHAN में है। जैसे आप ये फर्स्ट पेज में देख रहे हैं, यहाँ पे एक टैगलाइन दी हुई है freedom from rent and EMI. तो इस टैगलाइन का डिटेल में हम लोग डिस्कशन करेंगे वीडियो के एंड में, और ये वीडियो तीन चरणों में रहेगा। सबसे पहले हम ये प्रोजेक्ट का एक्सप्लेनेशन देंगे, उसके बाद करंट प्राइस और ये जो ऑफर क्या चल रहा है जो हमने लिखा हुआ है freedom from rent and EMI, और तीसरे भाग में complete FAQ frequently asked question रहेगा। ये तीनों चीजें हम एक ही इसी वीडियो में कवर करेंगे। आप जैसे देख पा रहे हैं बिल्डिंग का एलिवेशन जो पिक्चर आपको दिख रहा है ये एक्चुअल बिल्डिंग का फोटो लिया हुआ है। ऐसा नहीं है कि ये एक विजुअलाइजेशन है या आर्टिस्टिक व्यू है, ये पूरा बिल्डिंग रेडी है और यहाँ पे फैमिलीज भी रहती है। अगर साइट, हम लोग साइट की बात करें तो हमारे महाराष्ट्र में AIIMS जो डिक्लेयर किया हुआ है वो Nagpur में डिक्लेयर किया हुआ है, और इसका जो प्रोजेक्ट का कंस्ट्रक्शन, AIIMS का जो कंस्ट्रक्शन शुरू है वो MIHAN में शुरू है। हमारे प्रोजेक्ट की बात करें Moraj Waterfall Gateway की, तो exactly diagonally opposite to AIIMS हमारा प्रोजेक्ट है और AIIMS का फर्स्ट फेज इसका ओपीडी भी शुरू हो चुका है। अगर नियर बाय हम लोग बात करेंगे दिल्ली पब्लिक स्कूल MIHAN में या फिर डीवाई पाटिल इंटरनेशनल स्कूल आप जानते हैं, तो उससे बगल में ही हमारा ये प्रोजेक्ट है। तो ये वही प्रोजेक्ट के बारे में, लेकिन ये प्रोजेक्ट किसके लिए फ़ायदेमंद है, किन लोगों ने इसमें इंटरेस्ट दिखाना चाहिए, ये फ्लैट बुक करना चाहिए। जो लोग आज के डेट में टू बी एच के या थ्री बी एच के कहीं पर भी रेंट पे लेकर रह रहे हैं उनके लिए ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। और अगर जो लोग इन्वेस्टमेंट के हिसाब से देख रहे हैं, जो प्रॉपर्टी लेके इनकम टैक्स में बेनिफिट और प्रॉपर्टी रेंट में देना चाहते हैं, उनके लिए भी ये बहुत अच्छा मौका है। ये पूरा का पूरा ब्रोशर जो आप देख रहे हैं इंटरेक्टिव ब्रोशर है, इसकी लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, और जो भी जैसे फ़ोन नंबर, वीडियोस, इसके जो भी क्लिकेबल लिंक्स है वो सारी की सारी ओपन होती है और इसको आप डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कर सकते हैं ब्रोशर। अगर हम हमारे प्रोजेक्ट के बारे में बात करें तो Moraj Waterfall Gateway ये एक लौता हाई राइज अपार्टमेंट है जो रेडी है MIHAN में। टोटल 18 फ्लोर का ये बिल्डिंग है और 5 टावर इसके बने हुए हैं। रेडी यूनिट्स टोटल 321 यूनिट्स है, जिसमें 200 प्लस फ्लैट ऑक्यूपाइड भी है, फैमिलीज वहाँ पे रह रही है। आप कोई भी प्रोजेक्ट में जाएंगे तो आपको निगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट दोनों ही हर एक प्रोजेक्ट में मिलेंगे, लेकिन मैं आज सिर्फ यहाँ पे हमारे पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में बात कर रहा हूँ और पॉजिटिव पॉइंट क्या-क्या हमारे प्रोजेक्ट के हैं वो सारे मैं आपको बता रहा हूँ। अगर हम हमारा प्रोजेक्ट में देखेंगे तो यहाँ डेडिकेटेड 400 कार्स का पार्किंग आज के डेट में है। तो टोटल यूनिट्स हमने अभी फर्स्ट फेज में बिल्ड किए हुए 321 और 400 कार्स का प्रोविजन है। तो इसका मतलब car parking more than sufficient available है। तो आपको कभी भी ही कार पार्किंग का यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं जाएगा और कार पार्किंग तो हम लोग आपको दे रहे हैं, लेकिन अगर आपको एक्स्ट्रा पार्क का कार पार्किंग चाहिए तो हम लोग उसके लिए बात कर सकते हैं। प्रोजेक्ट में अगर आप ओपन स्पेस की बात करेंगे तो इसका गार्डन और जो जितने भी प्रोजेक्ट के ओपन स्पेस है ये फ्री फ्रॉम व्हीकल है, यानी आप आपके बच्चे, आपके माता पिता आराम से यहाँ पे टहल सकते हैं, खेल सकते हैं। इसका मतलब ये कि जब आपके बच्चे नीचे खेल रहे हैं तब आराम से आप फ्लैट में निश्चिंत बैठ के आपका काम कर सकते हैं। बिल्डिंग की बात करूँ तो हमारा स्ट्रक्चर जो बना हुआ है बिल्डिंग का पूरा का पूरा, वो M forty and M thirty grade concrete से बना हुआ है। जो हमारे देश में ब्रिजेस जो बनते हैं वो एम फोर्टी और एम थर्टी ग्रेड के कंक्रीट से बनते हैं। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे कंस्ट्रक्शन क्वालिटी कैसी होगी। सारे के सारे फ्लैट्स, अगर आप ऑलमोस्ट सारे फ्लैट हमने कोशिश की है कि उसको वास्तु कंप्लायंस कर, तो आपको maximum flat as per vastu हमारे बिल्डिंग में मिलेंगे। बहुत से लोगों का क्वेश्चन होता है कि कमर्शियल का कैसे, डे टू डे नीड्स का कैसे रहेगा। ग्रोसरी शॉप्स और डे टू डे नीड्स के लिए और अदर एक्टिविटीज़ के लिए हमने हमारे सेकेंड फेज में कमर्शियल कंस्ट्रक्शन भी शुरू है। और हाँ, ऑब्वियसली आपने देखा होगा जहाँ भी मेट्रो सिटीज़ में, मुंबई में या जहाँ कहीं भी मेट्रो स्टेशंस हैं, आप देखेंगे कि मेट्रो स्टेशंस के नियर बाय रेसिडेंशियल प्रॉपर्टीज़ का या प्रॉपर्टीज़ का डिमांड ज़्यादा रहता है और कंपेरेटिवली वहाँ रेट्स भी प्रॉपर्टी के जल्दी बढ़ते हैं। तो अगर हम हमारे प्रोजेक्ट की बात करें तो हमारे प्रोजेक्ट के बहुत ही नज़दीक खापरी में मेट्रो स्टेशन है, यानी वॉकिंग डिस्टेंस पे आपको मेट्रो स्टेशन मिलता है जो करीब डेढ़ किलोमीटर आएगा। हमारे प्रोजेक्ट के बैक साइड में भी मेट्रो का काम है, लेकिन वो सेकेंड फेज में शायद ऑपरेशनल होगा जो हार्डली 500-600 मीटर रहेगा, तो उसको भी आप एक्सेस कर पाएंगे। लेकिन हमारा जो खापरी का स्टेशन है वो आज के डेट में ऑपरेशनल है। इन द मीन टाइम आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो ऑब्वियसली, और आप जो ये सामने वीडियो में बिल्डिंग का जो देख रहे हैं, तो इसका पूरा का पूरा पोडियम लेवल 2 लाख स्क्वायर फीट का है। इतना बड़ा पोडियम लेवल MIHAN में आपको आज के डेट में तो कहीं पर भी रेडी नहीं मिलेगा। और अगर हम हमारे बिल्डिंग का प्लिंथ लेवल की बात करें तो हमारा प्लिंथ लेवल जो है प्रोजेक्ट का, वो किसी भी प्रोजेक्ट से काफ़ी हमने प्लिंथ हमारा ऊपर लिया हुआ, करीब डेढ़ मीटर अबव रोड लेवल हमने प्लिंथ लिया हुआ है, ताकि फ्यूचर में देखते हुए कभी अगर हेवी रेनफॉल आता है या कुछ भी अनसर्टेन चीज़ें होती है तो कम से कम पानी हमारे बिल्डिंग में ना आए। तो जब आप हमारे प्रोजेक्ट में साइट विजिट करेंगे और एक्चुअल में फ्लैट्स देखेंगे तो आपको चीज़ें समझ में आएगी कि हर एक फ्लैट चारों साइड से ओपन है, यानी एक इंडिपेंडेंट हाउस का आपको फीलिंग आएगा। और ये चारों साइड से ओपन होने के वजह से यहाँ सनलाइट, वेंटिलेशन, आपका प्राइवेसी, सभी चीज़ों का ख्याल रखा हुआ। और आपको अगर अच्छा सनलाइट मिलता है, वेंटिलेशन मिलता है, तो ऑब्वियसली आपकी हेल्थ अच्छी रहती है। अगर आपकी हेल्थ अच्छी है तो आपके सारे काम अच्छे हैं। हमने हमारे बिल्डिंग में 3 लेवल का पार्किंग भी दिया हुआ है। लोअर बेसमेंट में पार्किंग है, अपर बेसमेंट पार्किंग है और पोडियम लेवल पे भी हमने पार्किंग दिया हुआ है। जैसे मैंने पहले कहा था, हमारे प्रोजेक्ट में पार्किंग का आपको कहीं पर भी प्रॉब्लम नहीं है। हमारे पास more than sufficient car parking available है। और अगर पानी की हम लोग बात करें तो पाँच लाख लीटर का अंडरग्राउंड वाटर टैंक हमने कंस्ट्रक्ट किया हुआ है, तो पानी मोर देन सफिशिएंट अवेलेबल है। उसके बाद सेपरेट ओवरहेड टैंक्स भी हमने फ्लशिंग और डोमेस्टिक वाटर सप्लाई के लिए दिया हुआ है, जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग के से कनेक्टेड है। और जनरली ये रेन वाटर हार्वेस्टिंग का पानी आप फ्लशिंग के लिए यूज़ करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको पहले कहा था कि हमारा प्रोजेक्ट पूरा रेडी है। रेडी का मतलब बहुत से प्रोजेक्ट ऐसे होते हैं जब प्रोजेक्ट रेडी होता है लेकिन वहाँ क्लब हाउस एमिनिटीज़ रेडी नहीं होती। हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, हमारा कंप्लीट प्रोजेक्ट रेडी है, इसका क्लब हाउस भी रेडी है और इसके सारे एमिनिटीज़ भी रेडी है। और हमने हमारे प्रोजेक्ट में एक गणपति बाप्पा का टेम्पल भी बनाया हुआ है, जहाँ पर आकर आप डेली पूजा कर सकते हैं और उनका आशीर्वाद भी ले सकते हैं। यहाँ पर ये जो प्लान देख रहे हैं आप, टू बी एच के का प्लान है, 1100 स्क्वायर फीट का सेलेबल एरिया है, जो Ready Possession है, जैसे मैंने आपको पहले कहा था। इसका एक सैंपल वीडियो भी हमने बनाया हुआ है, ये वीडियो का लिंक है, इसको आप क्लिक करते हैं ये वीडियो ओपन हो जाएगा आपके मोबाइल में या लैपटॉप में। और जैसे मैंने पहले भी कहा था कि ये E-Brochure का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ जाके आप ये वीडियो आप ओपन Youtube में कीजिए और वहाँ डिस्क्रिप्शन, नीचे डिस्क्रिप्शन होता है, वहाँ क्लिक करेंगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वीडियो है और इसी का डिस्क्रिप्शन में लिंक रहता है। जैसे ये आप शो मोर में जाएंगे तो आपको दिखेगा ये सारे यहाँ डिटेल दी हुई है लिंक्स। तो यही मैंने Dowload E-Brochure का लिंक दिया हुआ है, यहाँ आप क्लिक करेंगे तो ये ब्रोशर ओपन हो जाएगा आपके मोबाइल में या लैपटॉप में या पीसी में। वहाँ ये सारी चीज़ें आप एक्सेस कर सकते हैं। उसी तरीके से ये थ्री बी एच के का प्लान है। थ्री बी एच के हमारा करीब तेरह सौ साठ स्क्वायर फीट का सेलेबल एरिया के साथ आता है। इसका भी सैंपल फ्लैट का वीडियो मैंने दिया हुआ है। और उसी तरह आपको यहाँ क्लिक करके वीडियो ब्रोशर, जैसे मैंने कहा था डिस्क्रिप्शन में जाके ब्रोशर आप डाउनलोड कीजिए और वहाँ जाके यहाँ लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको थ्री बी एच के का भी सैंपल फ्लैट का वीडियो देखने मिल जाएगा। ये हमारे प्रोजेक्ट की एक्चुअल इमेजेस है, क्लब हाउस का इमेज है, नाइट व्यू है, डे व्यू है, एक्चुअल फोटोग्राफ्स एक्चुअली। ये नंबर भी मैंने यहाँ दिया हुआ है, इस पर भी क्लिक करके आप मुझे कॉल कर सकते हैं और भी आपको इन्फॉर्मेशन अगर चाहिए प्रोजेक्ट के बारे में तो आप जान सकते हैं। अगर आपको साइट विजिट भी करना है तो भी आप इसी पे कॉल करके उसके बारे में जान सकते हैं। ये हमारे प्रोजेक्ट के अदर एक्चुअल इमेजेस हैं। सोसाइटी मेंबर्स ऑलमोस्ट सारे ही त्यौहार साथ में मिलके सेलिब्रेट करते हैं, तो उस सेलिब्रेशन के ही कुछ इमेजेस हमने यहाँ दी हुई है। और हाँ, जैसे कि स्टार्टिंग में मैंने कहा था हमारा प्रोजेक्ट MIHAN में है और MIHAN किस लिए एक डेस्टिनेशन है, एक आ, MIHAN किस लिए एक प्रिफर्ड डेस्टिनेशन है सबके लिए, उसका रीज़न और उसका जस्टिफिकेशन यहाँ हमने रिटर्न में तो दिया हुआ ही है, लेकिन इसका एक छोटा सा वीडियो भी हमने बनाया हुआ है कि MIHAN क्या है और MIHAN में कौन-कौन से कंपनीज कहाँ कहाँ कैसे वर्क कर रही है और वहाँ कितना एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो रहा है और राइट now वहाँ पर इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट भी कितना है। तो आपने MIHAN में किस लिए हमारे मोराज में फ्लैट लेना चाहिए ये भी आपको समझ में आएगा ये वीडियो देखने के बाद।
तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि कुछ भी डिसीजन लेने से पहले आप ये एक जो हमने MIHAN का वीडियो बनाया है इसे आप डिटेल में देखें और समझें। अगर आपको कोई भी चीज़ इसमें से समझ में नहीं आती है या फिर आप चाहते हैं कि उसके बारे में और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैंने आपको ऊपर नंबर दिया था, प्लीज़ मुझे कॉल कीजिए और इसके बारे में आप जानकारी ले सकते हैं। ये हमारे कंप्लीटेड प्रोजेक्ट्स हैं। लोकेशन तो मैंने वैसे आपको डिटेल में बताया है, MIHAN का भी मैंने वीडियो ऊपर दिया हुआ था। हमारे प्रोजेक्ट में AIIMS कहाँ है, IIM कहाँ है, ये भी सारी चीज़ें मैंने आपको बताई है। लेकिन एक्चुअल वीडियो टूर भी हमने हमारे प्रोजेक्ट के लिए एक बनाया हुआ है। वैसे ही ब्रोशर पे ये लिंक दी हुई है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो पूरा ये गो थ्रू करेगा आपको एग्जैक्ट लोकेशन के बारे में। हमने ये छत्रपति स्क्वायर से शूट किया हुआ है। छत्रपति स्क्वायर से तो हमारे प्रोजेक्ट तक कैसे आना है और सराउंडिंग क्या-क्या चीज़ें हम हमारे प्रोजेक्ट के हैं, तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी। यहाँ गूगल मैप का भी लिंक दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो आप प्रोजेक्ट पे आने के लिए आपको नेविगेशन भी मिल जाएगा गूगल मैप के थ्रू। ये कॉन्टैक्ट लिंक्स हैं, आप व्हाट्सएप के थ्रू बात करना चाहते हैं मेरे साथ तो व्हाट्सएप पे भी क्लिक करके आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और यहाँ मैंने फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन का एक लिस्ट बनाया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको जो हमारे प्रोजेक्ट के बारे में जो जनरली सब क्वेश्चंस पूछते हैं, एक जनरल कॉमन क्वेश्चंस रहते हैं, उसके आंसर्स मैंने दिए हुए हैं वहाँ। इसके बारे में भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग जो हमारे काम की बात है सबसे वो बात करते हैं इसका Pricing एंड हमारा करंट ऑफर, जो ऑफर हमने आपको बताया हुआ है कि freedom from rent and EMI। अब हम हमारे ऑफर और Pricing के बारे में बात करते हैं। तो Pricing रिलेटेड मैंने आपको पहले भी कहा था कि Pricing एक ऐसा फैक्टर है जो वेरी करता है टाइम टू टाइम और बाकी सिचुएशन पे। जो आज प्राइस है हो सकता है मैं आपको छः महीने बाद या फिर साल भर बाद वो Pricing आपको न दे पाऊँ, और जो Pricing आज से साल भर पहले या डेढ़ साल था वो Pricing शायद आज ना हो। तो Pricing के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि आप मुझे कॉल कीजिए और जो भी करंट ऑफर या Pricing रहेगा मैं आपको व्हाट्सएप मेल या फिर आपको फ़ोन पे बता सकता हूँ। अगर हम लोग ऑफर की बात करें, करंट ऑफर की बात करें या फिर इसमें क्या सेविंग आप कैसे कर सकते हैं उसकी बात करें, तो देखिए अगर आप कहीं पर भी, जैसे हमारा अभी फिलहाल जो ऑफर चल रहा है freedom from rent and EMI, तो इस ऑफर के तहत हम क्या कर रहे हैं, आप टेन एग्रीमेंट वैल्यू का टेन परसेंट आपको देना है, सेल डीड करना है। तो ऑब्वियसली सेल डीड जो स्टैम्प ड्यूटी अदर चार्जेस लगेंगे वो पेमेंट करके आप सेल डीड कर सकते हैं और इमीडिएटली आप मूव इन हो सकते हैं आपके Ready Possession फ्लैट में। तो आपका जो रेंटल जो आप दे रहे थे वो रेंट ना देते हुए आप उसका सेविंग आपके ईएमआई के लिए कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले दस महीने तक ईएमआई कंपनी पे करेगी आपके बिहाफ में, या आप चाहते हैं कि उतना अमाउंट जो टेन ईएमआई का अमाउंट हम आपको एक साथ दे दे तो वो भी हम लोग कर सकते हैं। कम से कम दस महीने ने करीब करीब साल भर के लिए आप निश्चिंत हो सकते हैं आपके ईएमआई से। तो टू BHK के लिए करीब ट्वेंटी थ्री थाउजेंड हम लोग आपको दे रहे हैं, तो twenty three thousand multiplied by ten is equal to two lakh thirty thousand हम लोग, प्लस अगर आप जो रेंट पे रहते थे तो रेंट का भी अगर हम लोग कैलकुलेट करें दस हज़ार रुपये महीना आप रेंट देते थे, कहीं अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी में आप लेते हैं तो यहाँ पे आप ईएमआई भी दे रहे होते हैं, प्री ईएमआई बोलिए या ईएमआई बोलिए वो भी दे रहे रहते हैं, और यहाँ आप रेंट भी देते हैं, डबल मार आप पे पड़ती थी। यहाँ पे ना आपको ईएमआई देना है ना रेंट देना है। आपको साल भर का तो रेंट आपके अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी अगर आप लेते थे फॉर एग्जांपल, तो साल भर उसको बनने में लगता था, तो आप साल भर तो कम से कम रेंटेड प्रॉपर्टी में रहते थे, लाख रुपए आपका रेंट जाता था, तो ठीक है। और अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी में लेते थे तो ऑब्वियसली उसका जीएसटी भी आप पे करते थे, वो डिपेंड करता है एक परसेंट से पाँच परसेंट तक कहीं पे भी रहता था। लेकिन हम लोग हायर साइड में अगर पाँच परसेंट पकड़ते हैं तो आप maximum up to two lakh forty four thousand हमारे प्रॉपर्टी में तो सेव कर रहे हैं। और अगर आपके या आपके वाइफ के नाम का ये पहला मकान है, पहला पक्का मकान आप ले रहे हैं, तो आपको प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो स्कीम थर्टी फर्स्ट मार्च two thousand twenty one तक ही वैलिड है, जिसका एक्सटेंशन अभी अभी मिला है, शायद टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के बाद ये स्कीम वैलिड या एक्सटेंड नहीं होगी, तो उसके तहत आप दो लाख तीस हजार तक भी आपका सेविंग कर सकते हैं। अगर ये टोटल हम लोग कैलकुलेशन करते हैं तो टू बी एच के के लिए आप करीब आठ लाख रुपए का सेविंग आप कर सकते हैं। उसी बेस पे अगर थ्री बी एच के की बात करें तो हम लोग ई एम आई जो है टेन मंथ्स का ई एम आई हम लोग आपको दे रहे हैं, that is around twenty seven thousand per month, और twenty seven thousand multiplied by ten that goes to around two lakh seventy thousand. पहले एक के एग्जाम्पल की तरह अगर आप कहीं अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी लेते थे तो साल भर के लिए rented property three B H K में रहते थे तो करीब पंद्रह हज़ार उसका अगर रेंट का कैलकुलेशन हम लोग करते हैं तो डेढ़ लाख रुपए आपका वो उसमें ऐड कर लीजिए। जीएसटी जैसे मैंने पहले समझाया, हमारे यहाँ जीएसटी नहीं देना है तो करीब दो लाख, करीब ढाई लाख का जीएसटी आप सेव कर रहे हैं यहाँ पे। प्रधानमंत्री आवास योजना में अगर आप एलिजिबल है तो दो लाख तीस हजार का एडिशनल आपको बेनिफिट है। अगर टोटल कैलकुलेशन हम लोग करेंगे तो करीब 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 नौ लाख तक आप थ्री बी एच के पे सेविंग कर रहे हैं। तो इसी तरह प्राइसिंग से रिलेटेड कोई भी क्वेरी आपको है, जो मैंने गिवन पॉइंट्स है उसमें कुछ भी कंफ्यूजन है आपको, तो आप प्लीज मुझे नंबर पे कॉल कीजिए। और करंट प्राइसिंग इस नंबर पे जो मैंने दिया हुआ seven zero two zero seven nine double one three five पे कॉल करके करंट प्राइसिंग और करंट ऑफर क्या है आप मुझसे पूछ सकते हैं। होप आपको मेरा ये प्रेजेंटेशन अच्छा लगा हो। इस प्रेजेंटेशन में ये भी हो सकता है कि काफ़ी पॉइंट्स मुझसे छूट भी गए हो, लेकिन आप जब भी साइट पे आएंगे वन टू वन हमारी मुलाकात होगी तो डेफिनेटली आपके जो भी क्वेरीज रहेंगे वो वहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि कहीं पर भी आप फ्लैट या प्रॉपर्टी परचेस करने से पहले हमारे प्रॉपर्टी को, हमारे प्रोजेक्ट को एक बार कंसिडर कीजिए, क्योंकि हमारा प्रॉपर्टी रेडी है और आप किस चीज़ का रुपया या पैसा दे रहे हैं वो अपने आंखों से देख सकते हैं। अब हम बात करेंगे इस प्रोजेक्ट के फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस के बारे में। जनरली ये सारे क्वेश्चंस मैंने यहाँ लिखे हुए भी हैं, वैसे मैं आपको अपने क्वेश्चंस और आंसर्स दोनों ही पढ़ते जाऊंगा और अकॉर्डिंगली कुछ उसमें इनपुट भी ऐड करना तो करते चलूंगा। वैसे इसकी लिंक भी, ये फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन की लिंक तो वैसे ब्रोशर में दी हुई है, जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था, वहाँ पे भी क्लिक करके आप ये पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि where is the propose development. तो जैसे मैंने आपको बताया था, हमारा प्रोजेक्ट MIHAN में अपोजिट AIIMS है, AIIMS हमारा लैंडमार्क है प्रोजेक्ट का, क्योंकि आप पूरे सेंट्रल इंडिया में अगर AIIMS महाराष्ट्र, पूरे महाराष्ट्र में AIIMS के बारे में बात करेंगे तो कहीं पे भी आपको कोई भी आराम से उसका लोकेशन बता सकता है। और गूगल में भी आप AIIMS Nagpur डालेंगे तो आप लोकेट करके आराम से प्रोजेक्ट तक पहुँच सकते हैं। तो हमारे प्रोजेक्ट के लैंडमार्क AIIMS है, IIM है, दिल्ली पब्लिक स्कूल MIHAN है और DY Patil international school. ये कुछ मेजर लैंडमार्क्स हैं जो प्रोजेक्ट के सराउंडिंग है। How far is the location from airport, railway station and bus terminals? Nagpur airport करीब आठ किलोमीटर है हमारे प्रोजेक्ट से, जो कि दस मिनट का ड्राइव है। वैसे आप देखेंगे तो छत्रपति स्क्वायर से हमारे प्रोजेक्ट तक आने हैं, Nagpur छत्रपति स्क्वायर जो है, या फिर अजनी से बोलिए आप, अजनी रेलवे स्टेशन से हमारे प्रोजेक्ट तक पहुँचने के लिए आपको हार्डली पंद्रह मिनट लगेगा। बहुत ज़्यादा खींच ट्रैफिक रहा तो बीस मिनट। उसका रीज़न ये है कि अजनी रेलवे स्टेशन से, अजनी स्क्वायर से जो फ्लाईओवर शुरू हो रहा है वो सीधा एयरपोर्ट उतर रहा है। थोड़ा सा आप आगे बढ़ेंगे तो चीज़ भवन का फ्लाईओवर है, आप नीचे उतरेंगे चीज़ भवन क्रॉस करेंगे तो फिर खापरी का फ्लाईओवर है जो MIHAN में उतरता है। मेरे ख्याल से दो सिग्नल आपको सिर्फ लगते हैं अजनी स्क्वायर से लेके तो हमारे प्रोजेक्ट तक आने तक, और ऑलमोस्ट फोर वे रोड है और फ्लाईओवर फ्लाईओवर से ही आपको आना है। तो why Moraj waterfall is the preferred project? देखिए, हमारे प्रोजेक्ट एयरपोर्ट से पास है, मेट्रो स्टेशन से पास है, AIIMS अपोजिट है, IIM अपोजिट है प्रोजेक्ट के। दो काफ़ी रेप्यूटेड स्कूल हमारे इंडिया के वो प्रोजेक्ट के सराउंडिंग है, दिल्ली पब्लिक स्कूल और DY Patil international school. Road connectivity बहुत अच्छी है, एनवायरनमेंट फ्रेंडली और पोल्यूशन फ्री प्रोजेक्ट है। हाई राइज टावर आपको शायद हमारे ही प्रोजेक्ट में मिलेंगे और करीब करीब दो लाख स्क्वायर फीट का पोडियम हमने बनाया हुआ है हमारे प्रोजेक्ट में। और अदर एमिनिटीज जैसे टेंपल है, स्विमिंग पूल है, open and close separate gym है, चिल्ड्रन प्ले एरिया है, इंडोर एंड आउटडोर गेम्स है, एम्पी थिएटर है, गार्डन है। जनरली मैंने देखा है कि ऑलमोस्ट फैमिली को देखते हुए फ्लैट लेते हैं कि बच्चे सराउंडिंग कौन से स्कूल में जाएंगे, सोसाइटी कैसी रहेगी, बच्चों के लिए खेलने के लिए जगह है नहीं है, उनके फिजिकल मेंटल डेवलपमेंट की ग्रोथ वहाँ प्रोजेक्ट में या फिर वो ओपन स्पेस जो खेलने की रहेगी उसके थ्रू कैसे हो सकती है, लाइक माइंडेड पीपल रहेंगे नहीं रहेंगे। तो ऐसे छोटी छोटी चीज़ें हैं जो लॉन्ग रन में काफ़ी मैटर करती हैं। तो हमारे प्रोजेक्ट में अगर आप आपके फ्यूचर, बच्चों के फ्यूचर के हिसाब से देख रहे हैं तो हमारे प्रोजेक्ट में वो सारे ही चीज़ें हैं जो आपके फैमिली के लिए और आपके बच्चों के लिए फायदेमंद है। Is there any public transport available to other parts of the city? तो ऑब्वियसली कब से कैब सर्विस है, बस हर आधे घंटे में आती है, क्योंकि AIIMS शुरू हो गया तो इसलिए ऑलमोस्ट सारे ही पब्लिक ट्रांसपोर्ट यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। Is the market convenience store near the location? देखिए, करंटली सारे ही ऑनलाइन स्टोर जो होते हैं वो आपको डिलीवरी तो देते हैं, लेकिन वेजिटेबल के लिए आपको खापरी का मार्केट है जो हफ्ते में दो बार होता है और काफ़ी रिजनेबल रेट में आपको सारे ही ग्रोसरीज वहाँ पे, ग्रोसरीज बोलने से सारे वेजिटेबल्स जो रहेंगे वो आपको वहाँ पे मिल जाएगी। और हमारे प्रोजेक्ट के प्रीमाइसेस में भी डेली वेजिटेबल वेंडर आता है। और सेकेंड फेज में हम लोग 34 शॉप्स कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं जो कि इसी चीज़ को कैटर करेंगी। Do you have any plans to come up with any convenience store, grocery shop, supermarket within the project premises? Yes, हमारा फेज 2 है, मैंने जैसे पहले कहा था उस पर करीब 34 शॉप्स हम लोग कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। 34 शॉप्स ऑलमोस्ट हमारे इसी सारे नीड्स को कैटर करेगी। बहुत से लोगों के मन में रहता है कि MIHAN ही क्यों। देखिए, मैंने ब्रोशर में भी MIHAN के डेवलपमेंट की और MIHAN के प्रोजेक्ट की एक लिंक दी हुई है, वहाँ वो वो वीडियो होपफुली आपने देखा होगा, नहीं देखा है तो आप देख लीजिए। उसमें भी आपको सारी क्वेरीज जो है आपकी MIHAN को लेके, लोकेशन को लेके, वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन कुछ यहाँ पे शॉर्ट में हमने दिया हुआ है कि भाई MIHAN, इसको आप वैसे पढ़ सकते हैं। टाउनशिप एक्सक्लूसिव बेनिफिट्स, तो कुछ बेनिफिट हमने यहाँ लिखे हुए। वैसे तो मैंने ब्रोशर जब एक्सप्लेन किया था वहाँ पे हमारे टाउनशिप के बेनिफिट्स मैंने आपको एक्सप्लेन किए थे, लेकिन जैसे यहाँ better air quality, natural greenery, all amenities inside the safety, all amenities inside the society, safety of your family वगैरह वगैरह। Are there bank branches, ATM near the location? Yes, State Bank of India है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच और एटीएम सेंट्रल फैसिलिटी बिल्डिंग जिसे हम डब्ल्यू बिल्डिंग भी कहते हैं, हमारे प्रोजेक्ट के पास ही है, उसमें आपको मिल जाएगा। करंट स्टेटस तो जैसे मैंने आपको कहा था Ready Possession प्रॉपर्टी है हमारा, अप्रूवल सारे हैं हमारे, ऑन प्लेस है, किसी भी बैंक से आपको हाउसिंग लोन मिल जाएगा। बहुत से लोग कहते हैं कि प्रोजेक्ट दूर है, सराउंडिंग डेवलपमेंट नहीं है, लिवेबिलिटी नहीं है, लेकिन आप अगर साइट पे आके देखेंगे तो आप देखेंगे मेरे हिसाब से कम से कम अराउंड थाउजेंड प्लस फैमिली सराउंडिंग तो रह ही रही है हमारा प्रोजेक्ट, सराउंडिंग प्रोजेक्ट ये सब मिला के थाउजेंड प्लस फैमिलीज को मल्टीप्लाइड बाय 4 करेंगे, यानी करीब चार साढ़े चार हजार लोग वहाँ उतने एक डेढ़ किलोमीटर के रेडियस में आज रह रहे हैं। Is the property freehold और लीज होल्ड? तो MIHAN SEZ में जितने भी प्रोजेक्ट है वो सारे ही 99 इयर्स लीज होल्ड है और उसका एक रुपये प्रति एकड़ की फीस है लीज की। Is the property freehold और लीज होल्ड? तो all all the projects in MIHAN are on lease hold. Lease of 99 years from MADC, Maharashtra Airport Development Company, at a nominal lease of rupees 1 per acre, rupee 1 per acre. How big is the overall project? तो 8 एकड़ का हमारा प्रोजेक्ट है। What are the different types of developments coming up? Phase 1 जो हमारा रेडी है उसमें टू बी एच के और three B H K residential apartments हैं, और जो फेज 2 हमारा आने वाला है वो 1, 2 and 3 B H K planned है उसमें। What all amenities will developer provide me? Premium residential development with 88% flat facing 10 acres central green view and 1.5 acres internal garden view amenities. Amenities जो दी हुई है हमने, club house, gymnasium, semi covered swimming pool, multipurpose court, theme garden, yoga deck, temple, 2 lakh square feet का पोडियम, Dedicated car parking for more than 400 cars, और भी चीज़ें जो आप ब्रोशर में भी हमने दी हुई है। When is the possession timeline? तो Ready Possession प्रॉपर्टी है। How many floors are there in the building? 3 floor का पार्किंग है प्लस 18 फ्लोर का हमारा बिल्डिंग रहेगा। इफेक्टिवली 21 फ्लोर्स आप बोल सकते हैं। What is the flat carpet area? ये रेरा रिलेटेड क्वेरीज रहती हैं बहुत लोगों के मन में और बहुत लोगों को इसका आइडिया नहीं रहता है, तो हमने इसको डेलिबरेटली इसमें डाला हुआ है ताकि जो परचेसर है वो लोग भी समझ पाए कि कारपेट एरिया क्या है, एक्सक्लूसिव एरिया क्या है, कॉमन एरिया क्या है, क्योंकि बिफोर रेरा और आफ्टर रेरा कारपेट एरिया में बहुत डिफरेंस है। What is carpet area? Carpet area means the net usable floor area of an apartment excluding the area covered by the external walls, areas under service shafts, exclusive balcony or veranda area and exclusive open terrace area, but includes the area covered by the internal partition wall of the apartment. This is called carpet area by RERA. What is exclusive area? Exclusive area is of two types: exclusive balcony or veranda area, exclusive open terrace area. The area of the balcony or veranda or open terrace, as the case may be, which is which is appertained to the net usable floor area of an apartment, meant for the exclusive use of the allottee, is the exclusive area. What is common area? It is the proportionate area of lobby, staircase, lift, shafts, project common area. This area is common for use of all the residents in the project. It is called the common area of the project. What is total flat area? Sum of flats carpet area plus flat exclusive area. It is total flat area. इसके बाद आता है what is the payment schedule, is it time bound? इसके लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं और इसकी प्राइस लिस्ट भी आप मुझसे मंगवा सकते हैं। What is the booking amount? तो 10% हम लोग बुकिंग अमाउंट ले रहे हैं, लेकिन ये प्रॉपर्टी रेडी ही है तो रेस्ट प्रोसीजर आपको as soon as possible complete करना है। मोड ऑफ पेमेंट क्या रहेगा? तो आप ऑनलाइन ट्रांसफर दे सकते हैं, एनईएफटी कर सकते हैं, आरटीजीएस दे सकते हैं, आईएमपीएस कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। सारे ही वाइट ट्रांजैक्शन आप इसमें कर सकते हैं। What is the delayed payment clause? Since it is ready possession, payment is expected within 45 days, beyond which interest will be charged. What is my responsibility for disbursement of installments through housing finance companies? Obviously, customer is entirely responsible for the disbursement of your pending amounts from the housing finance company. Is payment schedule flexible? It's depend. So we can discuss over the table or phone also. Can I make partial payment for only specific facilities which I want to use? तो ऐसा नहीं होता है कि कुछ फैसिलिटी कुछ फ्लैट ओनर के लिए बनाए हैं और कुछ नहीं बनाए, तो ऑब्वियसली ये सारी कॉमन फैसिलिटीज हैं, तो पार्शियल पेमेंट इसका नहीं होता है। What are the registration charges and stamp duty charges? देखिए currently stamp duty 6% and registration charges are 30,000, लेकिन ये करंट करंट है, ये डिपेंड करता है टाइम टू टाइम की इसमें क्या चेंजेस आते हैं। तो अगर आज के डेट में बात करें तो हम मिड 2020 में है, तो आज का ये स्टैम्प ड्यूटी इसका 6% है, रजिस्ट्रेशन 30,000 है। What is the GST applicable? No need to pay GST as we received the OC. Generally 1% GST is applicable under 80IBA section of Government of India. If project is not under 80IBA, it is 5% GST. So you are saving up to rupees 2.44 lakh on your flat. Sales process के बारे में कुछ क्वेश्चन है। What are the types of agreement to be signed by the purchaser? Agreement to sell इसमें साइन होगा। When will registration happen? Upon receipt of 10% payment and sanction letter plus payment of government charges. How do I book? Through our booking के लिए भी आप मुझे कॉल्स कर सकते हैं, मेरा नंबर मैंने ब्रोशर में दिया हुआ है। तो do we have tie up with bank for customer loan financing? Obviously जन ऑलमोस्ट सभी बैंक से आप किसी भी बैंक से लोन ले सकते हैं, लेकिन मेजर बैंक है जैसे S B I, H D F C, I C I C I, इनके साथ तो हमारा टाइप है ही है। Who will provide the electricity? तो M S C D C L will provide electricity to us. What is the extent of power backup? Power backup is available in all common area and for lift and firefighting. How do I get telecom, internet, etc connectivity? Through BSNL और through any other available services. Parking के बारे में फिर से यहाँ कुछ क्वेश्चन है। What is the total number of car parks? तो अराउंड 400 कार, 400 प्लस कार पार्किंग हमारे पास अवेलेबल है। What is parking system? Basement and 2 level of podium. Can I take no parking और more parking per flat? Minimum 1 is compulsory, more can be taken on payment of charges, है ना, आपको एक्स्ट्रा पार्किंग के लिए एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ेगा। Can my guest park for the car for 3 to 4 days? It depends on the policy of the society. हमारा सोसाइटी कैसे आपने, आप लोग कैसे सोसाइटी में फ्रेम रूल्स फ्रेम करते हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा। अगर कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड हम लोग कुछ फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन के बारे में बात करें तो when can I expect to move in to my new home? तो it is a ready possession property, तो एज सुन एज जो ड्यू फॉर्मेलिटीज कंप्लीट हो जाती है आप मूव ऑन कर सकते हैं आपकी प्रॉपर्टी में। Can 2 flat be bought and combined into 1 flat? तो इट इज रेडी पोजीशन, तो ये पॉसिबल नहीं है। Are modification permitted in the apartment? Structural modification is not permitted. Can the developer apply the flooring finishing if I customize? No, जैसे रेडी है तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। What documents will I get after giving you the cheque, RTGS, NEFT? Obviously receipt और अलॉटमेंट लेटर आपको मिलेगा once ten, 10% amount is received from your end. What is the pricing? तो इसके लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं, क्योंकि प्राइसिंग इसलिए हम लोग वीडियो में नहीं दे सकते क्योंकि प्राइस ऐसा एक फैक्टर है जो काफ़ी चीज़ों पे डिपेंड करता है, ये टाइम टू टाइम भी चेंज होते रहता है। ऑब्वियसली जो आज मैं प्राइस दे रहा हूँ हो सकता है एक साल बाद आपको वो प्राइस ना दे पाऊँ, और जो ऑफर मैं आपको आज दे रहा हूँ तो वो ऑफर भी लिमिटेड पीरियड के लिए, तो ऑफर ऑब्वियसली वो दो महीने बाद ऑफर नहीं रहेगा। Is there any group booking discount? तो यस, ऑब्वियसली ग्रुप बुकिंग में आप आते हैं तो उसमें कुछ हम लोग डिस्काउंट अच्छा कर सकते हैं। Where will visitor parking come? In the common parking space. Is there any provision for solar water heating और गैस पाइपलाइन? नो, तो हमारे प्रोजेक्ट में सोलर वाटर हीटर या गैस पाइपलाइन का प्रोविजन हमने नहीं दिया हुआ है। What type of security will be provided in the development and who will provide it? 24 hours monitored by security force and we have CCTVs installed in various points. For how much time company will maintain the property? Company will help society maintaining the property until completion of all three phases of the project. How the maintenance charges would be utilized? Maintenance charges will be utilized for water, common electricity, AMC, security and facility management services. Can I take no parking or more parking per flat? तो हमने इसके बारे में डिस्कस किया हुआ है। What is the size of swimming pool? तो स्विमिंग पूल हमारा 39 फीट बाय 55 फीट का है। What will be the approximate maintenance cost? Presently around 1.50 rupees per square feet आपको आ रहा है। तो आप कहीं पे भी जाएंगे तो मिनिमम आपको वर्स्ट टू वर्स्ट सिचुएशन में डेढ़ रुपए पर स्क्वायर फीट, डेढ़ से पौने दो रुपए पर स्क्वायर फीट कहीं पे भी आता ही आता है monthly maintenance. What is the clear height? Internal clear height आपको 10 फीट का रहेगा ही रहेगा। What is the construction technology being used? RCC frame structure using M40 grade concrete. It is earthquake resistant structure. अगर आप M40 grade कोई भी इंजीनियर, सिविल इंजीनियर होगा उनसे पूछेंगे तो जो भी ब्रिजेस या गवर्नमेंट के बड़े डेवलपमेंट होते हैं ये M40 ग्रेड कंक्रीट में ही डेवलप होते हैं। Is MIHAN under NMC और NMRDA? No, MIHAN ये MADC के अंदर आता है, महाराष्ट्र एयरपोर्ट डेवलपमेंट कंपनी। ये ना ही NMC में आता है ना ही NMRDA में आता है, Nagpur metro region rural development authority जो NMRDA. Do you have water storage inside project and how much capacity? Yes, we have two tanks more than 5 lakh liter capacity and two overhead tanks each in each wing. What will be the height of podium? 13 feet का पोडियम है। नियर बाय हॉस्पिटल जैसे AMC हमारे अपोजिट में है, डायगोनली अपोजिट में। Near by school Delhi public school और DY Patil international school, ये वॉकिंग डिस्टेंस में अराउंड 500 मीटर्स भी इसका डिस्टेंस शायद नहीं होगा। अदर स्कूल्स फिर भी है 2-3 किलोमीटर के रेडियस में और दो स्कूल्स हैं। तो ये कुछ फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस रहते हैं सभी के, तो ये हमने कवर करने की इसमें कोशिश की है। इसके अलावा आपके पास और भी क्वेरीज या क्वेश्चंस होंगे तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मैंने अपना नंबर दिया हुआ है, उस पर आप कॉल कर सकते हैं।